नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं पके हुए केले की बहुत ही टेस्टी और हेल्दी मिठाई। कई बार है जो हमारे घर में एक्स्ट्रा केला आ जाता है या हम उसे खा नहीं पाते हैं तो केला रखा रखा और ज़्यादा पक जाता है। पका हुआ केला खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी नहीं लगता है, लेकिन पका हुआ केला बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। तो आप देख सकते हैं ये मैंने पके हुए केले का ही यूज़ किया है और ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी मिठाई बन कर के तैयार हुई है। उसके लिए हम सबसे पहले गुड़ को लेंगे। आप चाहे तो चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं गुड़ को इस तरह से कद्दूकस कर लूँगी। आप चाहे तो इसे फोड़ कर भी बारीक कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने गुड़ को कद्दूकस कर लिया है। अब लेंगे हम आधा कटोरी पानी और इस तरह से चम्मच से सभी गुड़ को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने गुड़ को अच्छे से मेल्ट कर लिया है। अब मैंने लिए हैं चार पके हुए केले और सभी केलों को हम इस तरह से छील लेंगे। वैसे पके हुए केले को कोई पसंद कर, नहीं करता, लेकिन जब मिठाई बन जाएगी तो सब बड़े चाव से खाएँगे। तो ये देखिए मैंने केले को छील लिया है। अब हम इसे चाकू की सहायता से इस तरह से छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। अब मैंने लिया है एक पैन, गैस को ऑन कर दिया है। दो छोटे चम्मच मैंने लिया है घी। अब हम इसमें डालेंगे एक कटोरी गेहूँ का आटा और साथ ही मैं डाल रही हूँ आधा कटोरी सूजी, ये बारीक वाली सूजी है। सभी को अच्छे से मिक्स करके लगातार चलाते हुए पकाएँगे। जब तक हमारे आटे से एक अच्छी सी खुशबू और ये ऐसे सुनहरा ना हो जाए, तब तक हम इसे लगातार चलाते हुए पकाएँगे। अब हम डाल देंगे इसमें कटा हुआ केला और कटे हुए केले को हम आटे में कटोरी या गिलास ले लेंगे, उससे इस तरह से मैश कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने केले को अच्छे से आटे में मैश कर लिया है। गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे और लगातार इस तरह से केले और आटे को भून लेंगे। तो ये देखिए हमारा आटा है जो अच्छे से भून चुका है। साथ ही मैं इसमें कर रही हूँ एक चम्मच घी। अब हम डाल देंगे इसमें गुड़ का घोल। तो ये देखिए मैंने गुड़ वाला जो पानी बनाया था उसको इसमें ऐड कर दिया है। अब हम इसे लगातार चलाते हुए पकाएँगे। तो देख सकते हैं आप जो पानी हमने गुड़ का डाला है वो अच्छे से आटे में मिक्स हो गया है। तो हम, अब हम इसमें एक चम्मच घी और ऐड कर देंगे जिससे कि हमारा आटा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब हम इसे चार से पाँच मिनट तक लगातार इसी तरह से चलाएँगे। तो आप देख सकते हैं हमारा आटा है जो अच्छे से पक चुका है। अब हमने ली एक थाली, उसमें डालेंगे थोड़ा सा घी और थाली को हम इस तरह से घी से ग्रीस कर लेंगे और उसमें हम इस पके हुए आटे को ऐड कर देंगे।
और चम्मच की सहायता से हम आटे को इस तरह से थाली में अच्छे से फैलाएँगे जिससे कि ये समतल हो जाए। तो ये देखिए मैंने अच्छे से फैला लिया, थोड़ा सा घी लेंगे और एक कटोरी लेंगे हम समतल पैंदे वाली और उस तरह से आटे को हम एक सार कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा आटा है जो मैंने अच्छे से समतल कर लिया है। अब मैंने लिए कुछ सूखे मेवे, तो मैंने लिया है ये सूखा नारियल जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया है। कुछ मैंने लिए बादाम, काजू, उनको मैंने बारीक काट लिया है और उस तरह से हम थाली पे फैला देंगे और कटोरी से उसे अच्छे से प्रेस कर लेंगे। एक घंटे के लिए हम इसको सेट होने के लिए रख देंगे। एक घंटा हो चुका है। अब हम चाकू से इस तरह से इसे Barfi के शेप में काट लेंगे। तो ये देखिए मैंने दूसरी तरफ से भी इसे काट लिया है। तो दोस्तों आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी है। तो अब हम इसे चाकू से इस तरह से सभी पीस को इस तरह से निकाल लेंगे। तो दोस्तों आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करें, लाइक करें और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब हम इस तरह से सभी बर्फ़ियों को प्लेट में निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं हमारी Barfi बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनी है। तो आप देख सकते हैं कितनी दानेदार और सॉफ्ट बनी है।